हेलो, welcome and नमस्कार दोस्तों, और ओनली SUCCESS के इस यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं constitutional development, यानी कि जो संवैधानिक विकास हुआ है पूरे हिस्ट्री में, मतलब ये बहुत ही बहुत मतलब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। अब इसको अगर कैटेगराइज करें तो ये पॉलिटी के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट है और हिस्ट्री के हिसाब से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब हम लोग पॉलिटी पढ़ते हैं तो सबसे पहले शुरुआती वहीं से होती है हमारी constitutional development से, और कैसे हमारा संविधान बना है, कहाँ से शुरुआत हुई है। बेसिकली जो आज हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन देखते हैं ये तो एक एकदम निचोड़ है पूरी जितना भी विकास हुआ है, लेकिन इसकी शुरुआत कहाँ से हुई आज हम लोग वो डिस्कस करेंगे। और इसको पूरी हिस्ट्री मतलब समझ लीजिए कि जो ब्रिटिश रूल था वहाँ से जब शुरू हुआ है तो पूरी कैसे कैसे स्ट्रेटेजिकली कौन सा नियम कब आया है कब नहीं आया है, किस एक्ट को लाने के पीछे क्या इनकी स्ट्रेटजी होती है, आज हम लोग सारा का सारा डिस्कस करेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, और क्योंकि ये वीडियो सारे एक्ट डील करने में हम लोग को थोड़ा टाइम लगता है, इसलिए इस पूरे इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए दो से तीन वीडियो, यानी कि ये पार्ट वन है, ठीक है। अब वही रीज़न सेम है कि थोड़ा सा बोझिल और लंबा ना हो, क्योंकि बैठे बैठे थोड़ा सा एक बोझिल हो जाता है टॉपिक, तो इसको छोटे छोटे टुकड़ों में दो से तीन पार्ट में इस टॉपिक को बनाया है। लेकिन आप लोग पूरा वीडियो, सारे वीडियोस को एंड तक ज़रूर देखिए। और ये पूरी बाइलिंगुअल सीरीज़ है हमारी, ये उस सीरीज़ का constitutional development का ये पहला ही पार्ट है, बहुत लंबी चौड़ी सीरीज़ नहीं है, बट इसको कोशिश ये की गई है कि सारा का सारा जो जो भी टॉपिक है ये पूरे, मतलब कोशिश है कि हिस्ट्री में जितनी भी डेवलपमेंट हुई है मैक्सिमम चीज़ें आपकी कवर हो जाएं। तो जो भी जो नए व्यूअर्स हैं जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दें, और आप लोग शेयर भी कर दिया करिए, जिससे कि इस चैनल को थोड़ा बढ़ाने में आप लोग मदद आप लोगों की चाहिए, हेल्प चाहिए है, तो जिससे और जो भी कंटेंट हम लोग बना रहे हैं और नए नए व्यूअर्स हमारे साथ जुड़ सकें। तो ठीक है। और दूसरी बात यह है कि pdf के लिए आप लोग जल्दी से telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, और बाकी वहाँ से आप लोग का पूरा pdf मिल जाएगी। तो ठीक है दोस्तों, हम लोग शुरू करते हैं। ये constitutional development वाला टॉपिक है। तो अब पहले हम लोग जो शुरू करने से पहले पहले जो भी लोग नहीं जानते हैं उनको मैं बता दूं कि जो constitutional development जो भी हुआ है हमारी हिस्ट्री में या जो भी हुआ है, तो उसको हम लोगों ने दो भागों में बांटा हुआ है। हम लोगों ने नहीं, बेसिकली जो ब्रिटिशर्स हैं उन्हीं के काम के हिसाब से, जो भी अंग्रेज़ों का था उनके हिसाब से दो भागों में बांटा गया है। तो the period of constitutional development can be divided into two phases. संवैधानिक विकास के क्रम क्रमों को दो भागों में बांटा जा सकता है।
पहला फ़ेज़ वन में क्या है, constitutional development East India Company के समय 73 से लेके 1857 तक ईस्ट इंडिया कंपनी के समय। दूसरे फेज़ में जो कॉन्स्टिट्यूशनल का डेवलपमेंट हुआ है वो ब्रिटिश साम्राज्य के अंडर में हुआ है, यानी कि 1857 की जो क्रांति हुई थी उसके बाद से लेके 1947 तक जो भी हुआ है ये ये हुआ है। तो इसको दो भागों में हम लोग पढ़ेंगे। तो आज के इस टॉपिक में हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो ब्रिटिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी के अंडर में जो कॉन्स्टिट्यूशन डेवलपमेंट हुआ है 1773 से लेके 1857 तक। पहले हम लोग फेज़ वन पढ़ेंगे, इसके बाद फेज़ टू पढ़ेंगे। तो फेज़ वन में जो है 1757 से लेके सेवनटीन ये सेवेंटी थ्री, सॉरी ये मिसप्रिंटिंग है, 73 से लेके 57 तक पांच major law East India Company के अंडर में पांच लॉ लागू किए गए। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया को नियंत्रित करने के लिए पांच प्रमुख कानून बनाए गए जो कि निम्न प्रकार हैं। अब बेसिकली जो ये पांच कानून, अभी तक हो सकता है बहुत से लोगों ने ध्यान भी ना दिया हो, पर बेसिकली पांच कानून ही हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं 1858 से पहले तक, यानी कि जब क्राउन को ईस्ट इंडिया कंपनी को सौंप सौंप दिया गया था तो उससे पहले तक पांच इंपॉर्टेंट कानून थे जिनको बेसिकली जो कानून लाए गए थे जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, मैं थोड़ा ब्रीफ भी करता जा रहा हूँ जिससे आपका क्लियर हो जाए। ईस्ट इंडिया कंपनी पहले क्या थी, जो भी एक राजनीतिक कंपनी थी, फिर वो व्यापारिक कंपनी हो गई। तो हुआ क्या कि जब यहाँ पे ईस्ट इंडिया कंपनी धीमे धीमे सभी राज्यों को पे कब्जा कर रही थी, प्रोविंसेस पे, तो वो व्यापार भी कर रही थी। तो ब्रिटिश में क्या हुआ कि जो इनकी जो प्रतिद्वंदी कंपनी होती भाई, यहाँ पे हम लोग को देखने में लगता है कि सब कुछ स्मूथ है, पर ब्रिटिश में क्या था कि इनके जो भी प्रतिद्वंदी कंपनियां थीं उन्होंने अब ब्रिटिश संसद में उनके खिलाफ जो है वहाँ पे एक प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया कि ये एक अगर पॉलिटिकल कंट्री, ये राजनैतिक country, sorry East India Company एक व्यापारी कंपनी है, ट्रेड कंपनी है, तो वहाँ पे लोग पॉलिटिकल एक्टिविटी कर रहे हैं और कब्जा कर रहे हैं और इन इससे कि ब्रिटिश राज्य को कोई आ, किसी भी तरीके का रेवेन्यू भी नहीं मिल रहा है। तो उसको देखते हुए regulating act का मतलब ही हो गया कि उसको ईस्ट इंडिया कंपनी की गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए regulating act 1773 पारित किया गया था। ठीक है, जिन लोगों को नहीं पता था तो इसलिए मैंने बता दिया। तो regulating act 1773 आया ईस्ट इंडिया कंपनी को नियंत्रित करने के लिए। ठीक, अब अगला शुरू करते हैं regulating act 1773।
The process of centralisation in India was initiated through the regulating act 1773। इसमें केंद्रीय regulating act से केंद्रीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ हो गई। इस, इस एक्ट में कुछ प्रोविजंस थे, मतलब इस प्रोविज़न का मतलब यह है कि जो नियम कानून ये लागू हुआ तो कौन सा नियम नए-नए लागू हो जाएंगे। The first, this is the first act passed by British Parliament to control and regulate the affairs of East India Company. British संसद ने ईस्ट इंडिया कंपनी को नियंत्रित करने के लिए regulating act पारित किया। As per this act the governor of Bengal was made the governor general. अब उस समय पे क्या था कि जो बंगाल था वो मेन, आ, गवर्निंग बॉडी थी पूरे देश भर में। भाई उस समय तक 1773 में जो वॉरेन हेस्टिंग्स थे, तो उस समय तक पूरे देश में तो ब्रिटिश, अ, बहुत ज़्यादा रूल बढ़ा तो था नहीं, लेकिन उस समय अगर पता भी हो तो कोलकाता ही मेन एक रीज़न था, कैपिटल थी। तो जब उस समय तक कोई इतना मेजर जो भी अगर सीट थी, रूलिंग सीट, वो कोलकाता ही थी। तो इसके लिए, अ, क्या किया कि जो बंगाल में जो गवर्नर था उसको गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया। इस एक्ट के तहत बंगाल का गवर्नर अब गवर्नर जनरल कहलाने लगा। Warren Hastings was the first governor general, ये फैक्ट भी है। अब बहुत से एग्जाम से पूछा जाता है कि भारत के गवर्नर, पहला गवर्नर जनरल कौन था, तो वॉरेन हेस्टिंग प्रथम गवर्नर जनरल थे। ये regulating act 1773 के तहत ही हुआ है ये। अगला क्लॉज देख लेते हैं, इस क्लॉज में और क्या था। The act made governors of Bengal, governors of Bombay and Madras subordinate to the governor of Bengal. इस एक्ट के तहत बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर को बंगाल के गवर्नर के अधीन कर दिया गया। अब इसमें सेंट्रलाइजेशन इसी तरह से किया गया। भाई अगर एक, भाई अगर एक ब्रिटिश, अगर ये बॉडी है, इधर का मद्रास का गवर्नर अपने हिसाब से चल रहा है, बॉम्बे का अपने हिसाब से चल रहा है, बंगाल का अपने हिसाब से चल रहा है, तो स-, पूरे, अ, हर पूरे जो स्टेट है सबके नियम अलग, कानून अलग होंगे। तो इस बेसिकली इस कानून के तहत क्या कर दिया, ये बंगाल का गवर्नर है, इसी के अंडर में बॉम्बे का गवर्नर कर दिया, इसी के मद्रास का कर दिया। अब जो भी मेन जो भी फैसला बंगाल का गवर्नर लेगा इन दोनों को मानना पड़ेगा। इसको केंद्रीकरण बोलते हैं। तो केंद्रीकृत राज्य कर दिया गया ब्रिटिश राज्य को। अब अगला जो क्लॉज है, the governor general was given the power to make rules and regulation. वही मैंने बोला, जो नियम अगर गवर्नर जनरल बनाएगा वो सबको मानना पड़ेगा। तो इसको नियम कानून बनाने का अधिकार दे दिया गया बंगाल के गवर्नर जनरल को। The governor general was assisted by council of four. अब जब गवर्नर जनरल का जब कार्यभार बढ़ा दिया गया, ड्यूटी उसकी बढ़ गई, रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ गई, तो उसको असिस्ट करने के लिए एक काउंसिल बना दी गई कि एक गवर्नर जनरल है। पहले गवर्नर जनरल अकेले ही होता था, उसके बाद में जब उसको, अ, बंगाल और मद्रास और बंगाल, अ, मद्रास और बॉम्बे के गवर्नर को उसके अंडर में कर दिया गया, तो उसको ज़्यादा डिसीजंस और ज़्यादा काम जब बढ़ा दिया गया तो उसके अंडर में काउंसिल, 4 मेंबर्स काउंसिल, 4 सदस्यीय परिषद का गठन कर दिया गया, जो गवर्नर को सहयोग करेंगे और उसकी मदद करेंगे। लेकिन अगर एक नियम और भी था, जो अगर चार मेंबर्स हैं, ऐसा नहीं था कि चार मेंबर का बहुमत से काम होगा, अगर वो गवर्नर के किसी भी फैसले को पलट भी सकते हैं, ऐसा नहीं था। उन, उन चार मेंबर्स को असिस्ट करने के लिए रखा गया था। किसी भी अगर समय अगर कोई ऐसा फैसला लेना पड़ता है जिसमें चारों मेंबर्स गवर्नर जनरल के किसी भी फैसले के ख़िलाफ़ हैं, तो आखिरी में गवर्नर जनरल का फैसला ही सर्वोपरि माना जाएगा। ठीक है, गवर्नर जनरल का जो भी फैसला रहेगा वो सर्वमान्य होगा। तो मेंबर सिर्फ असेस करते थे, वो गवर्नर जनरल के ऊपर उनकी पावर किसी भी तरीके से ओवरराइड नहीं करती थी। अब अगला जो क्लॉज है, number of directors in the company was fixed at four. अब कंपनी का जो डायरेक्टर था वो उसकी संख्या चार कर दी गई, कंपनी के डायरेक्टर संख्या चार कर दी गई। अब आठवां जो क्लॉज था, governor general had to follow the orders of the directors of the company. अब जो डायरेक्टर था बेसिकली इसमें क्या था, क्राउन के भी कुछ मेंबर्स थे, यानी कि ब्रिटिश साम्राज्य के भी मेंबर्स थे, कंपनी के भी कुछ मेंबर्स थे। तो गवर्नर जनरल को क्या करना था, जो, जो भी भाई, अब गवर्नर जनरल तो बंगाल का ही हुआ ना खाली, अब जो डायरेक्टर ऑफ द कंपनी रहेगा वो बेसिकली क्राउन से भी होगा और कंपनी से भी होगा। तो उसको गवर्नर जनरल एक तरह से मान लीजिए डीएम हो गया। अब डीएम है तो उसको सीएम का भी आदेश मानना है और पीएम का भी मानना है। तो बेसिकली गवर्नर जनरल को डायरेक्टर ऑफ कंपनी के सारे आदेश मानने, मानना अनिवार्य था। किसी भी तरीके से वो ऐसा नहीं गवर्नर जनरल है तो ऐसा नहीं है कि नहीं मान सकता है। अगला क्लॉज देख लेते हैं। Supreme Court was established at Kolkata in 1774 as per the provisions of regulating act 1773। अब इस एक्ट के तहत एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई है, जो हम लोग आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया देखते हैं। ये रेगुलेटिंग, हालांकि उसका स्वरूप तो बहुत बदल गया है 1935 एक्ट के बाद में, फिर वो फेडरल कोर्ट थी, फिर उसके बाद बहुत हो गया। लेकिन अगर पहली बार अगर देखा जाए तो सबसे पहले अस्तित्व में आया था regulating act 1773 के तहत 74 में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई। तो यहाँ पे दो फैक्ट है, एक तो किस एक्ट के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी, तो आंसर होगा 1773। अगर ये पूछा जाए किस ईयर में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, तो आंसर होगा 1774। तो दो अलग-अलग क्वेश्चंस हैं, इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होइए, और ये पूछा जाता रहता है और पूछा भी जाएगा आगे भी, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान से एकदम करने वाली बात है, इसको ध्यान दीजिए आप लोग। अगला, अगला जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, Supreme Court had a chief justice and three and assistant three जजेस।
बेसिकली, अ, सुप्रीम कोर्ट में एक चीफ जस्टिस और तीन अन्य जजों की नियुक्ति की गई। अब भाई सुप्रीम कोर्ट तो 1774 में बना दिया गया। अब इसमें क्या था, एक, अ, सुप्रीम कोर्ट के जज थे जिनका नाम था एलिजा इम्फे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो भी लोग अगर वीडियो देख, अ, देख रहे हैं इसको नोट डाउन कर लीजिए या कहीं भी याद रखिए। एलिजा इम्फे, इम्फे, एलिजा इम्फे जो पहले चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के थे, इनका नाम था। और च-, अ, जो भी चीफ जस्टिस थे इनके अलावा जो और भी जज थे वो तीन और जजेस थे। तो सुप्रीम कोर्ट एक अहम डेवलपमेंट था। तो regulating act में ये सब हो गया। बेसिकली बनाने का कारण भी यही था कि किसी भी तरीके से जो भी, अ, यूरोपियंस हैं या कोई भी मुकदमे की सुनवाई पहले वो इंग्लैंड में होती थी या वहाँ जाना पड़ता था, तो सुप्रीम कोर्ट होने से ये हुआ, हालाँकि ऐसा नहीं कि उसके बाद बंद हो गया, बट सुप्रीम कोर्ट होने से थोड़ा सा बर्डन रिलीज़ हो गया और यहाँ के मुकदमे यहीं सुने जाने लगे ज़्यादातर। फिर इसके बाद में ये हुआ कि 1773 में एक डेवलपमेंट और भी हुई थी कि जो बंगाल का द्वैध शासन था जो क्लाइव के समय लगाया गया था, वो वॉरेन हेस्टिंग्स ने क्या किया कि उसको द्वैध शासन को समाप्त कर दिया गया। द्वैध शासन का मतलब क्लाइव ने क्या बोला कि जो दीवानी होता था वो देखते थे, वो कोई और देखता था, यानी कि, आ, मतलब वैसे तो अंग्रेज ही देखते थे लेकिन उसका गवर्नर अलग होता था, यानी कि मंत्री कह लीजिए, क्योंकि गवर्नर उस समय तक तो था नहीं। और जो निजामत था, निजामत मतलब कि कानून मुकदमा जो भी हो, दीवानी का मतलब होता था आय कर से संबंधित जो भी काम होते थे वो, अ, एक दूसरा मंत्री देखता था, और निजामत यानी कि जो उस समय राजा होता था या जो नवाब होता था वो देखता था। तो दीवानी मतलब जहाँ से पैसे का फ़ायदा होता था वो अंग्रेज़ों के अंडर ही रहता था। तो अंग्रेज, इंग्लिश प्लस नवाब, तो ये दो अलग-अलग लोग होते थे जो एक राज्य में अलग-अलग काम देखते थे। तो बेसिकली वॉरेन हेस्टिंग्स ने क्या किया कि इसको द्वैध शासन को समाप्त कर दिया। ये भी एक अहम डेवलपमेंट थी, तो वो मैंने सोचा बता दूँ आपको। अब इसके बाद में क्या हुआ कि Pitts India act of 1774, 1784 का पिट्स इंडिया एक्ट, इसमें क्या था, in the in the constitutional history of India this act brought in many significant changes. संवैधानिक विकास के इतिहास में इस एक्ट की प्रमुख भूमिका है। तो इसमें बहुत सारे जो क्राउन है बेसिकली जो डायरेक्टर्स थे या क्राउन था, इसमें क्या हुआ कि मंत्रिपरिषद का नियुक्तियाँ हुई। मतलब बेसिकली सत्रह सेवनटीन सेवेंटी थ्री के बाद से हर एक एक्ट जो भी था वो ईस्ट इंडिया कंपनी को कंट-, का कंट्रोल अपने हाथों में लेने से या उसको कंट्रोल करने के लिए ही हर एक एक्ट आता था। तो बेसिकली उसी की सीरीज़ में ये अगला जो एक्ट है पिट्स इंडिया एक्ट है। इसका पहला क्लॉज है, as per this act of seventeen seventy four, 1784 the territories of East India Company was called as British possession in India.
सत्रह सौ चौरासी के एक्ट के तहत ईस्ट इंडिया कंपनी का क्षेत्र अब ब्रिटिश अधिग्रहित क्षेत्र कहलाने लगा। भाई अब ये क्या था कि अभी तक ईस्ट इंडिया कंपनी होल सोल था, वो ट्रेडिंग कंपनी के नाम से इंग्लैंड से यहाँ पे ट्रेड कर रही थी। पर हुआ क्या, यहाँ पे पॉलिटिकल भी वो एक्टिव हो गई। उसने ट्रेडिंग अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा कमाने के लिए उसने अपने पॉलिटिकल एक्टिविटी में भी बहुत ज़्यादा लिप्त हो गई। अब पॉलिटिकल एक्टिविटी में लिप्त हो गई तो उसने भाई जो भी टेरिटरी थी वो अपने नाम पे ही रूल करती थी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो अब हुआ क्या कि अब धीरे धीरे कंट्रोल जब बढ़ने लगा ब्रिटिश क्राउन का, ब्रिटिश साम्राज्य का, ईस्ट इंडिया, भाई ईस्ट इंडिया कंपनी क्या थी, एक कंपनी थी खाली। बट कभी कोई आप लोग ये इससे कंफ्यूज मत होइए कि ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो कोई ब्रिटिश, वो ब्रिटिश साम्राज्य का पर्याय है, मतलब वो सिनोनिम नहीं है ब्रिटिश साम्राज्य का। ब्रिटिश साम्राज्य एक अलग है, साम्राज्य में एक ये कंपनी थी, जैसे अपने यहाँ टाटा है, ठीक है, और या कोई भी है, अंबानी का है, कोई रिलायंस है, ये सब कंपनी है। ऐसी ही कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी थी, वो व्यापारिक कंपनी थी। बट यहाँ पे आने के बाद में व्यापार के साथ साथ और फ़ायदे के लिए वो राजनीतिक कामों में लिप्त हो गई। तो बेसिकली उसको कंट्रोल करने के लिए 1874 एक्ट के तहत जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी की जो भी क्षेत्र होगा वो ब्रिटिश पोजीशन कहलाने लगा, मतलब ब्रिटिश अधिग्रहित क्षेत्र कहलाने लगा। वो ईस्ट इंडिया कंपनी का क्षेत्र कहलाना बंद हो गया। अगला क्लॉज में क्या था, as per this act a joint government of British India run by the crown and company was established. The government had the ultimate power and the authority. इस एक्ट के तहत ब्रिटिश साम्राज्य और ईस्ट इंडिया कंपनी को मिलाकर एक संयुक्त सरकार का गठन किया गया, जिसके पास सर्वोच्च शक्ति और अधिकार था। बेसिकली क्या था कि इसी एक्ट में धीरे धीरे जब कंट्रोल और बढ़ाने लगे तो एक क्राउन यानी कि ब्रिटिश साम्राज्य और कंपनी को मिला के एक सरकार बनाई गई। ठीक है, इस सरकार में क्या था, जाहिर सी बात है कि कंपनी के मतलब जैसे पंद्रह मेंबर्स एक सरकार में, मतलब एक बोर्ड बना दिया गया जिसमें मैक्सिमम जो संख्या थी, मान लीजिए कोई सदस्य संख्या, उसमें मान लीजिए पंद्रह सदस्यीय एक बोर्ड बना दिया गया, तो उसमें सरकार के और कंपनी के दोनों ही आदमी रहेंगे। तो उसमें अब बहुमत की किसकी रहे, क्राउन का ही बहुमत रहना चाहिए, तो उसमें जाहिर सी बात है कि क्राउन के मेंबर्स ही ज़्यादा होंगे। तो उस वो सरकार के पास एक ऐसी शक्ति थी जो किसी भी क्राउन का आ, मतलब कंपनी के ऊपर उस आ, उसका पूरा आधिपत्य था, मतलब पूरा कंट्रोल था, और वो हर बात कंपनी को मनवा सकती थी, कंपनी उसका विरोध नहीं कर सकती थी। ये पिट्स इंडिया एक्ट के तहत इसको और ज़्यादा शक्ति मिल गई, जो भी ये बोर्ड बनाया गया था, और ईस्ट इंडिया कंपनी की शक्तियाँ और ज़्यादा कम कर दी गई।
अगला जो है, a court of directors was formed for commercial operations and six member board of control was appointed for political affairs as per the provisions of. अब फिर देखिए, ये कंट्रोल करने का जो सीरीज़ थी इसमें और काम और क्या किया गया। 1784 के पिट्स इंडिया एक्ट के तहत व्यापार संबंधी मामलों के लिए कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स और राजनीतिक मामलों के लिए छः सदस्यों वाला बोर्ड का गठन किया गया। मतलब अब वो ट्रेडिंग कंपनी, तुम आए तो ट्रेडिंग कंपनी के लिए थे, लेकिन अब तुम पॉलिटिकल काम कर रहे हो, तो क्या किया गया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने क्या किया कि जो पॉलिटिकल काम थे उनको देखने के लिए कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, वो सॉरी, ये बोर्ड ऑफ कंट्रोल बना दिया गया, जिससे पूछे बगैर कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं करेगी कंपनी। और ट्रेडिंग करते हो, ट्रेड करने के लिए उनके जो कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बना दिया गया, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बना दिए गए। तो बेसिकली इस एक्ट में और भी ज़्यादा कंट्रोल हो गया, इसीलिए बोला जा रहा है कि ये बहुत ही महत्वपूर्ण एक्ट था। अगला क्लॉज है, governor general's council was reduced from four to three. अब इसमें क्या किया गया है, गवर्नर जनरल को जो काउंसिल ऑफ मेंबर्स थे, जो चार सदस्यीय परिषद थी, उसको चार से घटा के तीन कर दिया गया। गवर्नर जनरल की परिषद में सदस्यों की संख्या चार से घटाकर तीन कर दी गई। अगला लास्ट जो क्लॉज है, governor general council was establish in Bombay and Madras. अब जो गवर्नर्स काउंसिल, अभी तक क्या था, जो गवर्नर जनरल की काउंसिल कहाँ, सिर्फ बंगाल में होती थी। अब क्या हुआ, जो बॉम्बे और मद्रास के जो गवर्नर्स थे उन, उनकी भी एक परिषद बना दी गई कंट्रोल बढ़ाने के लिए। यानी कि अब वो पूरी तरह से स्वतंत्रता उनकी ख़त्म कर दी गई, क्योंकि परिषद रहेगा तो जो ज्वाइंट गवर्नमेंट है उसका भी उस, उस का किसी भी तरीके से पॉलिसी है या कानून मानने के लिए बाध्य हो जाएगा मद्रास और गवर्नर बॉम्बे के गवर्नर्स। तो बेसिकली ये पिट्स इंडिया एक्ट में जो regulating act में जो कहानी शुरू हुई थी पिट्स इंडिया एक्ट में, इसको और भी ज़्यादा कंट्रोल बढ़ा दिया गया। अब इसके बाद में जो भी सीरीज़ है, अब हम लोग अगले इस वीडियो में हम लोग इतना ही करेंगे, क्योंकि फिर ये वीडियो बहुत बहुत लंबा हो जाएगा। हम लोग थोड़ा डिटेल भी लेके चल रहे हैं, तो ठीक है। अब अगले जो पार्ट टू रहेगा उसमें हम लोग जो बचे हुए एक्ट हैं वो डिस्कस करेंगे। और जो भी हमारे नए व्यूअर्स हैं, जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। और कोई भी अगर आपको लगता है किसी और वीडियो पे आपको वो कंटेंट चाहिए है किसी और वीडियो में, तो प्लीज़ इस चैनल को आप लोग बताइए कैसे और आपको वीडियो चाहिए, कमेंट में ज़रूर बताइए। ठीक है दोस्तों, अगले वीडियो मिलते हैं, फिर इसी टॉपिक को आगे बढ़ाएंगे। Thanks for watching, thank you so much.